तो दोस्तों, आज तारीख हो गई है 1 मार्च 2024 की, साथ ही में दिन है शुक्रवार का और आज अभी अभी की यानी कि शाम की बिल्कुल ताजा खबरें आपके लिए हाजिर हैं। तो देखें आज के मुख्य समाचार की पहली बड़ी खबर। खाना लेने पहुंचे फिलिस्तीनियों पर की गई फायरिंग, 112 लोगों की गई जान, 760 लोग हुए घायल। जी हां, इजरायली सैनिकों ने अभी हाल ही में बीते गुरुवार को राहत सामग्री यानी कि खाना वगैरह लेने पहुंचे गाजा के लोगों पर फायरिंग करने की वजह से, गोली चलाने की वजह से 112 फिलिस्तीनियों की जान चली गई। वहीं इसी दौरान 760 लोग घायल हुए। इजरायली सेना ने इसके बारे में सफाई देते हुए कहा है कि सैनिकों ने भीड़ पर इसलिए फायरिंग की क्योंकि उन्हें उन लोगों से खतरा महसूस हुआ था। एक चश्मदीद ने न्यूज एजेंसी एएफपी को बताया है कि अल-नाबुलसी शहर में राहत सामग्री से भरा, खाने वगैरह से भरा एक ट्रक वहां पहुंचा था। लोगों ने इसे घेरना शुरू कर दिया। ट्रक के पास ही इजरायली सेना के टैंक और सैनिक भी खड़े थे। जब लोग सैनिकों की तरफ बढ़ने लगे, इतने में सैनिकों ने फायरिंग शुरू कर दी और भगदड़ मच गई। वहीं इस बारे में इजरायली सेना ने यह भी बताया है कि सभी लोगों ने जरूरत का सामान लूटना शुरू कर दिया था। वो हमारी तरफ बढ़ रहे थे, हमें लगा वो लोग खतरा हो सकते हैं, इसीलिए फायरिंग कर दी। वहीं बताया गया जिस ट्रक में खाना वगैरह आया था, अब उसी में फिलिस्तीनियों के शवों को ले जाया जा रहा है। शायद आपको पता होगा, बीते 7 अक्टूबर 2023 को फिलिस्तीन से हमास ने हमले की पहल की थी। उस समय से ये जंग अब तक जारी है। हालांकि दोस्तों, इजरायली सेना का ये रवैया बड़ा ही जुल्म से भरा हुआ है। खतरा महसूस होने की बुनियाद पर इतने सारे लोगों को गोली से भून देना, 760 लोगों को घायल कर देना, 112 लोगों को जान से मार देना, आखिर ये कहाँ का इंसाफ है? हाँ, अगर ये लोग लड़ने वाले होते, हमास के लड़ाके होते तो अलग बात होती, लेकिन आम जनता पर जो लोग खास करके खाने के लिए परेशान है, पानी के लिए परेशान है, अब ऐसे में कोई भी खाना का ट्रक आएगा तो लोग परेशान हो जाएंगे। हर कोई चाहेगा कि खाना उसे मिले। अब ऐसे में केवल खतरा महसूस होने की बुनियाद पर इस तरह से हमला कर देना बिल्कुल भी सही नहीं है। बाकी आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं कि इजरायली सेना ने अभी हाल ही में ये जो काम किया है तो आपके हिसाब से वो कैसा है। गाजा को लेकर एक और बड़ी खबर आ रही है। जानकारी के मुताबिक गाजा में भूखमरी के हालात बढ़ते जा रहे हैं। बताया गया है कि गाजा में हवाई जहाज से खाना गिराया जा रहा है। लोग खाना लूटने के लिए समुद्र में कूदने से भी पीछे नहीं हट रहे हैं। बस लोगों का एक ही लक्ष्य है कि खाना मिले, पानी मिले, जो राहत सामग्री है वो मिले। तो गाजा के हालात दिन पर दिन बहुत ज्यादा बदतर होते जा रहे हैं और इन सभी हालात का कई कारणों में से जो एक कारण है वो है हमास द्वारा जंग की शुरुआत करना, हमले की शुरुआत करना। इसके अलावा भी कई और कारण हैं, लेकिन सबसे मेन वजह फिलहाल यही है। देखिए अगली खबर, नफरती शो के लिए 3 न्यूज चैनलों पर की गई कार्रवाई। चैनलों के जिन शो पे कार्रवाई की गई है उसमें एंकर अमीश देवगन, अमन और सुधीर चौधरी के शो शामिल हैं। विवादित वीडियो को हटाने के लिए भी कहा है। जी हाँ, news broadcasting and digital standard authority यानी कि एनबीडीएसए ने 3 टीवी चैनलों पर दिखाए गए नफरती शो पर कार्रवाई करते हुए उन पर जुर्माना लगाया है और जो नफरती वीडियो है उसको हटाने का आदेश जारी किया है। देखिए अगली खबर, छत्तीसगढ़ में बीते 5 साल में कम हुए 130 तेंदुए, खाने पीने में और इनकी सुरक्षा में करोड़ों खर्च हुए हैं, फिर भी इनकी संख्या घटती जा रही है। एनटीसीए की रिपोर्ट में हुआ है ये बड़ा खुलासा। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में बीते 5 साल में 130 तेंदुए यानी कि लेपर्ड कम हो गए हैं। इस बात का खुलासा नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी यानी कि एनटीसीए की रिपोर्ट में किया गया है। बताया गया 2018 में छत्तीसगढ़ में तेंदुए की तादाद आठ थी, जो अभी इस समय सात सौ बाईस रह गई है। देखिए अगली खबर, बाबा राम रहीम को बार बार पैरोल देने पर हाईकोर्ट हुआ सख्त, हरियाणा सरकार को नोटिस भेजकर जवाब मांगा है। साथ ही ये कह दिया है, अब बिना परमिशन हरियाणा सरकार राम रहीम को पैरोल ना दे। जी हाँ, साध्वियों के यौन शोषण और दो कत्ल के केस में सजा काट रहे राम रहीम को पैरोल देने पर पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने काफी सख्ती दिखाई है। अभी हाल ही में बीते गुरुवार को हाईकोर्ट ने राम रहीम को बार बार पैरोल दिए जाने को लेकर हरियाणा सरकार को नोटिस भेजकर जवाब मांगा है और पूछा है कि राम रहीम को बाकी कैदियों के मुकाबले में इतनी ज्यादा पैरोल क्यों दी जा रही है। दोस्तों, आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें, पैरोल के जरिए सजा काट रहा कैदी कुछ दिनों के लिए, पंद्रह दिन के लिए, सात दिन के लिए, एक महीने के लिए, जितने दिन की परमिशन दी जाए उतने दिन के लिए उसको रिहा कर दिया जाता है। वो जेल के बाहर आम लोगों की तरह जिंदगी बिताता है। तो जो बाबा राम रहीम है उसको हरियाणा सरकार की ओर से हर कुछ महीने के बाद एक महीने पंद्रह दिन की पैरोल दे दी जाती है। अब इसी पर हाईकोर्ट सख्त हो गया है और साथ ही में कह दिया है, अब अगली बार से जब तक परमिशन ना मिले तो हरियाणा सरकार राम रहीम को पैरोल ना दे और अभी तक जितनी बार पैरोल दी है उसके बारे में जवाब दे कि आखिर किस वजह से पैरोल दी जा रही है। जाहिर बात है राम रहीम का जुर्म काफी संगीन है, इस वजह से हाईकोर्ट सख्त हुआ है। उस पर दो कत्ल के केस है, साथ ही में साध्वियों से, लड़कियों से यौन शोषण का भी केस दर्ज है। देखिए अगली खबर, आज से शुरू होगी गेहूं की खरीद, एक सौ पचास रूपए बढ़ाई गई एमएसपी, यूपी के किसानों को होगा बड़ा फायदा। जी हाँ, यूपी में शुक्रवार यानी कि एक मार्च से गेहूं की सरकारी खरीद शुरू हो चुकी है। इस बार योगी सरकार ने न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी गेहूं के प्रति क्विंटल के हिसाब से बाईस सौ पचहत्तर रूपए निर्धारित किया है। यानी कि यूपी के किसानों को हर एक क्विंटल गेहूं के बदले में बाईस सौ पचहत्तर रूपए मिलेंगे। ये पिछले साल से एक सौ पचास रूपए ज्यादा है। देखिए अगली खबर, पत्नी अगर अपनी जान खुद दे देती है तो पति इसके लिए जिम्मेदार नहीं होगा। तीस साल एक पुराने केस में देश के सबसे बड़े कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का आया है फैसला। जी हाँ, अभी हाल ही में बीते बुधवार को सुप्रीम कोर्ट की ओर से पति पत्नी को लेकर एक बड़ा फैसला सुनाया गया। हालांकि ये फैसला जिस केस को लेकर सुनाया गया वो तीस साल से चल रहा था। तो इसी केस में फैसला सुनाते समय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर पत्नी अपनी जान खुद दे देती है तो इसके लिए पति जिम्मेदार नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने साथ ही में ये भी कहा सुप्रीम कोर्ट ने साथ ही में ये भी कहा अगर पति को इसका जिम्मेदार ठहराया जाता है तो इसके लिए पुख्ता सबूत होना जरूरी है। यानी कि अगर महिला के घर वाले पति पर आरोप लगाते हैं और ये कहते हैं कि इसके उकसाने की वजह से, इसके परेशान करने की वजह से उनकी बेटी ने जान दी है, तो सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक पति को तभी जिम्मेदार माना जाएगा जब उकसाने का, परेशान करने का बहुत पुख्ता सबूत होगा, वरना आम मामलों में केवल कह देने से जो पत्नी ने अपनी जान खुद दी है उसका जिम्मेदार पति को नहीं माना जाएगा। देखिए अगली खबर, दो नाबालिग बहनों की जान लेने के मामले में तीन आरोपी हुए गिरफ्तार। अभी हाल ही में इन लोगों ने यूपी के कानपुर में दो नाबालिग बहनों को जबरदस्ती शराब पिलाई, अश्लील वीडियो बनाया, उनके साथ गैंगरेप की वारदात को अंजाम दिया। यानी कि तीनों आरोपियों ने एक साथ बलात्कार किया, विरोध करने पर परिवार को भी मारा और दोनों नाबालिग बहनों को तो ये लोग पहले ही मार चुके थे। तो अब इसी केस में आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। देखिए अगली खबर, गिरफ्तारी के बाद शेख शाहजहां को टीएमसी ने अपनी पार्टी से किया सस्पेंड। साथ ही में ममता बनर्जी की पार्टी ने यह भी कहा कि देश में एक ऐसी पार्टी है जो केवल ऐसा काम करने के लिए बोलती है कि हम अपने नेताओं को पार्टी से निकाल देंगे, लेकिन तृणमूल यानी कि टीएमसी जो कहती है वो करती है। बात यह है कि टीएमसी के नेता शेख शाहजहां पर कई सारे आरोप लगे हैं, कई सारे केस दर्ज हुए हैं। अभी हाल ही में बीते गुरुवार को इसको गिरफ्तार भी किया गया। शेख शाहजहां पचपन दिन से फरार था, हालांकि पार्टी ने इससे पल्ला झाड़ लिया है। देखिए अगली खबर, आने वाले चार मार्च को पेश होगा दिल्ली का बजट। दिल्ली की वित्त मंत्री आतिशी ने विधानसभा में पेश किया है ये सर्वेक्षण। जी हाँ, आने वाले चार मार्च को दिल्ली वालों के लिए बजट पेश किया जाएगा। दिल्ली के लिए कई बड़े बड़े और नए ऐलान हो सकते हैं। देखिए अगली खबर, रूस के राष्ट्रपति वोलोदिमीर पुतिन बोले, यूक्रेन से जंग रूस के लिए आजादी की लड़ाई है। अमेरिका हमें तोड़ने की कोशिश कर रहा है, पर रूस के बिना दुनिया में शांति मुमकिन है ही नहीं। जी हाँ, रूस के राष्ट्रपति वोलोदिमीर पुतिन ने यह बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि बीते कई सालों से उनका देश रूस जो यूक्रेन से जंग कर रहा है, तो ये रूस की आजादी की लड़ाई है, क्योंकि अमेरिका उसे कमजोर करना चाहता है, उसको तोड़ना चाहता है। वोलोदिमीर पुतिन ने यहाँ तक कहा कि रूस के बिना दुनिया में शांति मुमकिन है ही नहीं। देखिए अगली खबर, बांग्लादेश की राजधानी में सात मंजिला इमारत में लगी आग, चौवालीस लोगों की गई जान, बाईस लोग हुए घायल। जान गंवाने वालों का आंकड़ा और बढ़ सकता है, क्योंकि कई लोगों की हालत काफी ज्यादा गंभीर है। आग कितनी भयानक लगी थी, आप इससे ही अंदाजा लगा सकते हैं कि चौवालीस लोगों की जान चली गई है। देखिए अगली खबर, अनंत अंबानी और राधिका की प्री वेडिंग सेरेमनी में जमीन पर बैठे रणबीर कपूर, सलमान खान बने बैकग्राउंड डांसर। जी हाँ, मुकेश अंबानी के बेटे अनंत अंबानी की प्री वेडिंग सेरेमनी यानी कि शादी से पहले होने वाले कार्यक्रम आज शुक्रवार से गुजरात के जामनगर में शुरू हो गए हैं। इस प्री वेडिंग सेरेमनी में देश दुनिया समेत बॉलीवुड से हॉलीवुड समेत राजनीति से लेकर बिजनेस की दुनिया के बड़े बड़े दिग्गज मेहमान आए हैं। बताया गया इसी सेरेमनी से बॉलीवुड सिलेबस की चौंकाने वाली तस्वीरें सामने आई हैं। कभी आकाश अंबानी की शादी में सुपरस्टार रणबीर कपूर और डायरेक्टर अयान मुखर्जी जमीन पर बैठे, तो वहीं दूसरी तरफ ईशा अंबानी की शादी में यानी कि जब ईशा अंबानी की शादी हुई तो उस समय महानायक अमिताभ बच्चन और आमिर खान और शाहरुख खान ने मेहमानों को खाना परोसा। ऐसा ही कुछ हाल इस बार की सेरेमनी में भी देखने को मिल सकता है। बॉलीवुड सितारों की ऐसी तस्वीरें सामने आने की वजह से कई लोग इनको ट्रोल भी करते हैं। देखिए अगली खबर, कल मध्य प्रदेश में प्रवेश करेगी राहुल गांधी की यात्रा। आने वाले पाँच दिनों के दौरान पूर्व सैनिकों, आदिवासी महिला और किसान युवाओं से राहुल गांधी करेंगे संवाद यानी कि बातचीत। देखिए अगली खबर, किसानों के दिल्ली कूच का ऐलान फिर टला। भटिंडा में किसान शुभकरण का किया गया अंतिम संस्कार। इसी बीच किसान नेता बोले, आंदोलन खत्म नहीं होगा। जी हाँ, गुरुवार को यानी कि उनतीस फरवरी को किसानों को ये फैसला लेना था कि आंदोलन करने के लिए दिल्ली जाना है या नहीं, तो किसानों द्वारा फैसला लेने की बात फिर से टाल दी गई है। हालांकि कहा गया है आंदोलन खत्म नहीं होगा। देखें अगली खबर, पीएम मोदी आज से हैं दो दिन के बंगाल के दौरे पर, दो रैलियों को करेंगे संबोधित। इसी दौरान पश्चिम बंगाल में सात हजार दो सौ करोड़ के प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन भी करेंगे, यानी कि पश्चिम बंगाल वालों को भी मिलेंगे कई तोहफे। देखिए अगली खबर, तंबाकू कंपनी पर हुई रेड, सौ करोड़ की कारें मिली, इसमें रोल्स रॉयस, लैम्बोर्गिनी और फेरारी शामिल है। साथ ही में मिला पाँच करोड़ कैश, सौ करोड़ की टैक्स चोरी पकड़ी गई है। जी हाँ, ये खबर तंबाकू खाने वालों के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। जो लोग पाँच रुपए का दस रुपए का तंबाकू खाते हैं, लेकिन इनको बेचने वाले करोड़पति या इससे भी आगे निकल चुके हैं। अभी हाल ही में एक तंबाकू कंपनी पर जब रेड की गई तो सौ करोड़ की चोरी पकड़ी गई। रेड के दौरान इतनी कारें मिली हैं जिनकी कीमत सौ करोड़ के करीब है। तो जो भी लोग तंबाकू खाते हैं वो तंबाकू खाते जा रहे हैं और इसको बेचने वाले, इस जहर को बेचने वाले करोड़पति या अरबपति बनते जा रहे हैं। देखिए अगली खबर, कमर्शियल gas सिलेंडर एक मार्च को पच्चीस रुपए पचास पैसे महंगा हुआ। आइए बताएं अधिक जानकारी। जी हाँ, कमर्शियल gas सिलेंडर पच्चीस रुपए पचास पैसे महंगा हो गया है। हालांकि घरेलू gas सिलेंडर के दामों में फिलहाल कोई बदलाव नहीं आया है। तो देश की राजधानी दिल्ली में जो कमर्शियल gas सिलेंडर यानी कि उन्नीस किलो वाला सिलेंडर पहले सत्रह सौ उनहत्तर रुपए पचास पैसे का मिलता था, हालांकि अब उसका दाम सत्रह सौ पंचानवे रुपए हो गया है। ऐसे ही कोलकाता में जो उन्नीस किलो वाला सिलेंडर अठारह सौ सतासी रुपए का मिल रहा था, अब उसका नया दाम उन्नीस सौ ग्यारह रुपए है। ऐसे ही बाकी राज्यों में कमर्शियल gas सिलेंडर महंगा हुआ है। हालांकि घरेलू gas सिलेंडर के दामों में जैसा कि आपको बताया कोई बदलाव नहीं हुआ है। अभी आप अपनी स्क्रीन पर देश के कुछ मेन शहरों में चौदह किलो दो सौ ग्राम वाले घरेलू gas सिलेंडर का ताजा दाम क्या है आप देख सकते हैं। अब ताजा कहें या पुराना, फिलहाल पहले वाला ही दाम है। जैसे कि देश की राजधानी दिल्ली में अभी आपको चौदह किलो दो सौ ग्राम वाला घरेलू gas सिलेंडर नौ सौ तीन रूपए का मिलेगा। हालांकि जिन लोगों को सब्सिडी मिलती है उनको चार सौ रूपए की छूट मिल रही है। देखिए अगली खबर, बेंगलुरु के फेमस रामेश्वर कैफे में हुआ धमाका, चार लोग हुए घायल। हालांकि विस्फोट होने की वजह फिलहाल साफ नहीं है। देखिए अगली खबर, आज ही के दिन यानी कि एक मार्च को देश के जवान अभिनंदन पाकिस्तान से भारत आए थे। हमले के दौरान उनका प्लेन क्रैश हो गया था और वो पाकिस्तान में फंस गए थे। कुल अट्ठावन घंटे लगे। हालांकि अंत में पाकिस्तान को अभिनंदन को वापस करना पड़ा। वो तारीख आज ही की थी यानी कि 1 मार्च 2019 की। देखिए अगली खबर, शादी के छह साल बाद मां बनेंगी दीपिका पादुकोण। इस साल 2024 में यामी गौतम समेत कई और एक्ट्रेस मां बनने का ख्वाब पूरा करेंगी। इस लिस्ट में ऋचा चड्ढा का नाम भी शामिल है। देखिए अगली खबर, गोल्डन टेम्पल पहुंची एक्ट्रेस नरगिस फाखरी, श्री दरबार साहिब में माथा टेका, बोली तेरह साल बाद लौटी हूँ, यहाँ मन को शांति मिली। देखिए अगली खबर, योद्धा मूवी का ट्रेलर हुआ रिलीज, एक्शन अवतार में नजर आए सिद्धार्थ मल्होत्रा राशि खन्ना के साथ। इस मूवी में लव एंगल दिखेगा। दिशा पाटनी भी है इस फिल्म में, जिन्होंने निभाया है एयर होस्टेस का किरदार। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको काफी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही होता है हमारी मेहनत का फल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.